स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। SAIL IISCO स्टील प्लांट की तरफ से आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स के लिए 200 से ज़्यादा पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी आई हुई थी, जिसके फॉर्म आप सबने फिलअप किए थे। तो वहाँ पे अभी फाइनली इसका जो मेरिट लिस्ट है इसको प्लांट की तरफ से वो जारी किया जा चुका है एंड जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे बुलाया गया है। तो आइए देखेंगे कंप्लीट मेरिट लिस्ट एंड अगर इसमें आपका भी नाम होता है तो आप इसमें अप्रेंटिसशिप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि स्टील प्लांट की अप्रेंटिसशिप के बाद एक बड़ा बेनिफिट आपको ये मिलता है कि स्टील प्लांट में कई बार टाटा स्टील में जब परमानेंट जॉब की वैकेंसी आती है टेक्नीशियन की पोस्ट पे, तो उसमें ये मांगा जाता है कि अगर आपने स्टील प्लांट से वन ईयर का अप्रेंटिसशिप किया है तो आपको यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। सेम अभी सेल राउरकेला की तरफ से भी एक वैकेंसी आई थी परमानेंट जॉब की, जिसमें ये कहा गया था कि अगर आपने स्टील प्लांट से वन ईयर की अप्रेंटिसशिप की है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये बेनिफिट्स आपको स्टील प्लांट की अप्रेंटिसशिप के बाद देखने को मिल सकते हैं। हाँ, ये अप्रेंटिसशिप करके आप रेलवे वगैरह में नहीं जा सकते, लेकिन स्टील प्लांट या किसी अदर सेक्टर में आपको थोड़ा प्रेफरेंस इसका मिल सकता है। साथ में आपको अप्रेंटिसशिप का जो सर्टिफिकेट मिलेगा उसके बेसिस पे आप, जैसे अभी बीईएल में जॉब आई थी तो आप उसमें अप्लाई कर सकते थे कि उसमें आईटीआई के साथ एक साल का अप्रेंटिसशिप कंपलसरी था। तो आइए देखेंगे मेरिट लिस्ट एंड जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए उन्हें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए क्या क्या लेकर कब और कहाँ जाना है, उन सब के बारे में बात करेंगे। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। साथ में tech study ITI Telegram channel है, वहाँ पे ज़रूर जुड़ जाइएगा। वहाँ पे सभी तरह की अपडेट व पीडीएफ हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं। तो ये यहाँ पे SAIL ISP Burnpur की तरफ से जारी हुआ मेरिट लिस्ट, जिसमें आप लोग अपना नाम जो है सर्च कर सकते हैं। थोड़ा सा ये आपको छोटा छोटा दिखेगा ये यहाँ पे, ठीक है। इसे आप जूम करेंगे तो आप इसमें आसानी से अपना नाम जो है देख सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, ठीक है। झारखंड, वेस्ट बंगाल, यूपी, कई जगहों से यहाँ पे कैंडिडेट आप देखिए, आंध्र प्रदेश, सब जगहों के कैंडिडेट जो हैं इसमें शॉर्टलिस्ट हुए हैं। आप इसमें सर्च वाले ऑप्शन में जाके अपना नाम जो है ना आप सर्च भी कर सकते हैं। ये पीडीएफ सर्च ऑप्शन यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है। हाँ, आप सर्च कर सकते हैं। देखिए आसानी से मैंने प्रदीप यहाँ टाइप किया तो पहला नाम जो प्रदीप था उस पर सर्च में आ गया ये। तो सबसे पहले अगर आप देखें तो यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन का जो जारी किया गया मेरिट लिस्ट, इलेक्ट्रीशियन में टोटल 130 कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए हैं। उसी तरह से जो फिटर की लिस्ट है, फिटर में अगर आप देखें तो यहाँ पे फिटर में 114 लड़ जो कैंडिडेट्स हैं वो शॉर्टलिस्ट हैं। यहाँ पे बच्चों को शॉर्टलिस्ट किया गया। रिगर की अगर बात करें तो रिगर में आप देखेंगे यहाँ पे रिगर में टोटल उनतीस, देन टर्नर में देखें चौबीस, इसके बाद मशीनिस्ट में अगर आप देखेंगे तो तीस। यहाँ पे कैंडिडेट्स ज़्यादा शॉर्टलिस्ट हुए हैं, जितनी वैकेंसी उससे ज़्यादा कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद यहाँ पे आपका फाइनल जो ज्वाइनिंग का मेरिट लिस्ट है वो जारी किया जाएगा। आई सी टी एस एम भी है, मैकेनिक आर ए सी है, ड्राफ्टमैन सिविल है, प्लम्बर है, तो कई ट्रेड के यहाँ पे वैकेंसीज थी। एंड आप लोग एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपका इसमें सिलेक्शन हुआ है या नहीं। एंड सिलेक्शन के साथ साथ यहाँ पे जो नोटिस जारी किया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, आइए उसको देख लेते हैं। ये मेरिट लिस्ट आपको हम टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करा देंगे, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन करके Tech Study ITI परिवार का हिस्सा जरूर बनिएगा। एंड आपका कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है तो कमेंट में लिखिएगा। करंट में रेलवे के तीन अप्रेंटिसशिप के फॉर्म भरे जा रहे हैं, एन ई आर के, एस डब्ल्यू आर के, डब्ल्यू आर के, ठीक है। तो जिसमें भी आप एलिजिबल हैं उसमें जाके फॉर्म ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, रेलवे से अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं उस केस में।
तो यहाँ अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन शेड्यूल की बात करें SAIL IISCO बर्नपुर की, तो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड को 1 अगस्त 2023 को बुलाया गया, 9 बजे आपको पहुँच जाना है। फिटर को यहाँ पे 2 अगस्त को पहुँचना है। रिगर, डिगर एंड वेल्डर जो हैं इनको यहाँ पे 3 अगस्त को पहुँचना है। Machinist, computer, ICTSM, refrigeration, RAC जो ट्रेड है, मैकेनिक मोटर व्हीकल, इनको यहाँ पे 4 अगस्त को पहुँचना है। मतलब 1 तारीख से लेके 4 तारीख तक यहाँ पे जो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाएगा। वेन्यू आपका यहाँ पे रखा गया है, कहाँ पे? Confluence building, SAIL IISCO steel plant Burnpur, opposite post office Burnpur, landmark है आपका अपोजिट भारती भवन, डिस्ट्रिक्ट पश्चिम बर्धमान, वेस्ट बंगाल। यहाँ आपको जाना होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाना है देख लीजिए यहाँ पे। सबसे पहले आपको टेंथ की मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट आपको ले जाना है। Then ITI की मार्कशीट और सर्टिफिकेट आपको ले जाना है। वैलिड आपका कास्ट सर्टिफिकेट जो है वो आपको ले जाना है सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट वाला। एंड इसके साथ साथ आपको आधार कार्ड भी ले जाना है। अगर ईडब्ल्यूएस आप हैं तो उसको भी आपको ले जाना होगा लास्ट 1 ईयर का। एंड रजिस्ट्रेशन स्लिप जो है आपकी उसका प्रिंट आउट ले जाना है, जिसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा जो आपने apprenticeship India dot G O V dot in पे अप्लाई किया था। इतनी चीज़ें आपको लेके जानी है। एंड यहाँ पे जो नंबर ऑफ़ कैंडिडेट हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो बुलाए गए हैं वो ज़्यादा हैं जितनी अवेलेबल पोस्ट है उससे, तो यहाँ पे सभी नहीं सेलेक्ट होंगे। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद फाइनल मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी, उसके बाद आप यहाँ पे जो है सेलेक्ट किए जाएंगे। एंड साथ ही साथ 1 ईयर की अप्रेंटिसशिप होगी, 1 ईयर के बाद आपको वहाँ पे एक अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट मिलेगा। एग्जामिनेशन तो आपके नहीं होते, सिर्फ आपका सीबीटी एग्जाम भी अभी जो है होगा आपका। पहले जो होता था अब नहीं होगा। आपके प्रैक्टिकल एंड सेशनल के बेसिस पे आपका जो मार्कशीट है वो तैयार हो जाता है एंड साथ में आपको सर्टिफिकेट जो है मिल जाता है। तो आप लोग अगर यहाँ पे सेलेक्ट हुए हैं तो DV के लिए आप लोग जा सकते हैं। जो कैंडिडेट यहाँ पे ज्वाइन करने के इच्छुक हैं वही जाइएगा, क्योंकि इतनी दूर जाना, अगर आप इच्छुक ना हो ज्वाइन करने के बिल्कुल, तो कोई यहाँ पे बाध्यता नहीं DV के लिए जाने के लिए। बाकी जो वैकेंसीज आई हैं लेकिन उसमें आप लोग अप्लाई कर दीजिएगा। एंड इन केस आप ओवर एज हो रहे हैं, आपका सिलेक्शन हुआ है, तो अपॉर्चुनिटी मिस मत कीजिएगा। 1 ईयर की अप्रेंटिसशिप है, आप लोग जाके ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। कोई और डाउट, कोई और सवाल अगर मन में है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड प्लीज़ वीडियो को लाइक व शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब, साथ में टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा। आने वाले टाइम में आपको सभी तरह की जॉब व अप्रेंटिसशिप की अपडेट, साथ में पढ़ाई की वीडियो, सब कुछ इस चैनल पे हमेशा मिलता रहेगा। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना।